दोस्तो आज के टाइम पे एक अच्छी हाइड होना किसी वर्दान से कम नहीं है लेकिन कुछ कारणों के वज़े से हमारी हाइड छोटी रह जाती है जिसे हमें हर जगा सर्मिंदी किसी महसूस होती है और हमारा कांफिडेंस जो इंदम लो रहता है जिसकी वज़े से हम किसी फेल्ड में गुरो नहीं कर पाते हैं और उपर से भी हमें तरह तरह के ताने सुनने को मिलते हैं लेकिन आज से यह प्रॉब्रम आपकी दूर होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे फूड बताने वाला हूं कुछ ऐसी एकसर साजिय बताने वाला हूं पूरा देख लेते हैं तो आप 15 से 20 दिनों के अंदर अपने हाइड काफी अच्छा इंक्रीज कर पाएंगे और अपने कॉंफिडेंस को काफी हद तक बढ़ा पाएंगे सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमारी हाइड बढ़ाने के लिए हमें करना क्या पढ़ता है तो मैं आदो कि जब भी हम ex-sizes करते हैं जब भी हम अपने बॉडी के stretching करते हैं जब भी हम high protein food खाते हैं तो यह हार्मोन हमारे बोडी में बहुत ही तेही से बनने लगता है अब सवाल यह आता है कि human growth हार्मोन हमारी बॉडी बनाती कब है जब हम रात को सोते हैं तो हमारी बॉडी जो कुछ खाय पी रहते हैं, जो exercise की रहते हैं, उसी की मदद से हमारी body human growth hormone बनाती है, इसलिए हमें 7-8 गंटे का proper rest भी लेना पड़ता है, जिससे कि हमारी body अच्छे से human growth hormone बना पाए, तो चलिए हम बात करते हैं, वो कौन से food हैं, जो कि अगर आप लेते हैं, तो आपकी height आपको market से easily मिल जाएगा, इसके लिए आपको ज्यादा budget भी लगाने के जरूरत नहीं है, कुछ लोगों के तो घर पे ही खजूर मिल जाती है, अगर आप डेली 5-6 खजूर खाते हैं, तो मैं guarantee लेता हूँ, आपको बहुत ही कम time में, बहुत ही अच्छे रेजर देखने को म मिलेगा, हमारा जो दूसरा food है, वो है अंजेर, अंजेर भी आपको market से easily मिल जाएगा, आपको इसके लिए थोड़ा budget की जरूरत पड़ेगी, हमारा जो तीसरा food है, वो है असोगंधा, असोगंधा और सिलाजीद एक ऐसा product है, जो कि अगर आप इसका यूज करते हैं, तो आपके पाचन सकती भी जो आप काफी बढ़ जाती है, आप कोई भी चीज खाते हैं, आपके अंदर आसानी से डाजेट हो जाता है, अगर आप असोगंधा का यूज करते हैं, इससे आपके body में human growth hormone बहुत ही तेजी से बढ़ता है, जिससे आपकी body बढ़ने के ज्यादा च जरुरत नहीं है, तो चलिए हम बात करते हैं, वो कौन सी exercises हैं, जो कि अगर आप करते हैं, तो आपकी body बहुत तेजी से grow होती है, और आपकी heart काफ तेजी से बढ़ती है, इससे पहले मैं आपको बता दूँ, आपको icy exercises करना है, जिसमें आपकी body की stretching हो, और आपको jump भी करना पड़े, तो हमारी पहली exercise है, इसमें आप raw skipping भी कर सकते हैं, raw skipping आप जब करते हैं, तो आपका jumping वारा काम है, वो भी होता रहता है, और आपकी body जो है, लगतार movement भी करती रहती है, जिससे आपकी body के हर पाड़ active रहते हैं, जिससे आपकी body को HGH हार्मोन बनाने में बहुत ज पाएंगे, हमारा पहला खेल है, वो है volleyball, अगर आप volleyball खेलते हैं, इसमें आपका jump करते हैं, तो उसमें आपकी body पे एक अच्छा stretching पड़ती है, इस जिससे आपकी body बढ़ने में काभी ज़्यादा मदद मिलती है, दूसरा खेल है हमारा, वो है basketball, आप कोई भी game अपने काम भी हो जाए, और आपकी body पे stress पड़ना चाहिए, जिससे आपकी body काभी बढ़ने की आए, तो आपको एक बात का याद रखना है, HGH हार्मोन, क्योंकि यह ऐसा हार्मोन है, कि आप इसे अपने body में जीतना ज्यादा बढ़ाओगे, आपकी body गुरो होने की उतना ज्याद प्राइम में बहुत अच्छा result देखने को मिलेगा, अगर वीडियो आपको पसंद आया, तो वीडियो अपने दोस्तों के साथ share जरूर करें, जिससे उनको भी यह unique information मिल सके, अगर वीडियो आपको पसंद आया, तो वीडियो को एक like कर दीजिए, और ऐसे ही amazing वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राब कर लेजिए, जिससे ऐसे ही सारे useful वीडियो आपके पास पहुंस रखें,